हेलो फ्रेंड्स, तो आज के लिए मैं लेके आई हूँ एक वुडन स्पून और cake जिसको कोटिंग किया हुआ है क्रीम से, उसको हम डेकोरेट करेंगे आपके साथ मिलके। तो उसको डेकोरेट करने के लिए सिर्फ एक वुडन स्पून चाहिएगा और एक मिनट चाहिएगा। तो आपको बस क्रीम ले लेनी है और उसको क्या करना है, वुडन स्पून उसमें इस तरीके से फील कर लेना है वुडन स्पून के बैक साइड में, और इस तरीके से क्रीम को cake के ऊपर ड्रॉप करते जाना है, पीछे लेके आगे की तरफ पुश करना है। इस स्पून को क्रीम से हर बार फिर भर भर के इस तरीके से लगा लेना है आपको। बहुत ही प्यारा सा क्लाउड पैटर्न बन जाएगा। अभी आप देखिएगा, थोड़ा सा स्पून पीछे ले जाना है पहले, फिर आगे ले जाना है, पीछे और आगे खींचना आगे की तरफ, तो ये पैटर्न बनता जाएगा और इससे बहुत ही प्यारा सा cake लगेगा आपका। ये कोई भी बना सकता है, कोई टूल की ज़रूरत नहीं है। एक स्पून ले लीजिए, ये वाला नहीं है तो आप स्टील वाला स्पून ले लीजिएगा, उससे कर लीजिएगा, जो हमारे घर में हर घर में अवेलेबल होता है। बस इसी तरीके से आपको इसको बनाते जाना है। pipingbag भी नहीं चाहिए, nozzle भी नहीं चाहिए, कोई एडवांस टूल cake decoration का नहीं चाहिएगा, फिर भी cake इतना प्यारा बनेगा। आप एंड तक इसका रिजल्ट देखिएगा और इसको बनाने की कोशिश कीजिएगा। तो बस अब नेक्स्ट स्टेप पे आपको क्या करना है, फिर से वुडन स्पून लेना है, लेकिन इस बार इसका बैक पोर्शन लेना है। और ये एकदम प्लेन होता है तो बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन आती है। मैंने इसको पिंक कलर में थोड़ा सा डिप कर लिया और एक लाइन बना ली पिंक कलर की, थोड़ा थोड़ा लेके। ये देखिए इस तरीके से आपको भी एग्जैक्ट ऐसे ही करना है। दूसरा कलर आप अपनी पसंद का ले सकते हो। अब मैं थोड़ा सा स्काई ब्लू कलर ले रही हूँ, इससे भी बहुत प्यारा सा ये लगता है। ये देखिए आपको दिखाती हूँ, है ना, कितना अच्छा कॉम्बिनेशन लग रहा है ये तीनों कलर का। तो अब लास्ट जो थोड़ा सा बचा है वहाँ पे मैं ये जो क्रम को सॉरी कोटिंग किया है हमने पर्पल कलर से, वायलेट कलर से, वही मैं इस पर डाल रही हूँ। और ये देखिए ऐसे इसको भी कर दिया। तो हमारा ये जो cake का टॉप है वो फिनिश हो गया और टॉप देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है। अभी आप पूरा जब टॉप देखेंगे इसका cake का तो आपको भी लगेगा कि बहुत प्यारी डिज़ाइन लग रही है ना। तो अब क्या करना है आपको, इसके जब नीचे की साइड वॉल्स प्रिपेयर करनी है तो उसके लिए मैंने ये पिंक कलर लिया है और इसका स्ट्रोक्स लगा रहे हैं नीचे से ऊपर की ओर। और ये आप कोई भी कलर का अपने पसंद से ले सकते हो इसके स्ट्रोक्स लगाने ऐसे। और एक ही स्पून से हो जाएगा। आप एक टिश्यू रख लीजिए हाथ में, उसको बार बार क्लीन करते रहिए और सेम स्पून से इसको डेकोरेट करते रहिए, ज़्यादा स्पून लेने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए ना, सिंगल स्पून से कितना प्यारा cake डेकोरेट हो गया है। तो बस अब इसके ऊपर थोड़े से स्प्रिंकल्स डाल रही हूँ, शुगर बॉल्स है जो मेरे पास, और उससे और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये आपका cake. और अब हम इसके ऊपर एक स्टार रख दे रहे हैं ताकि और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना, cake भी रेडी हो गया है। तो आप भी ट्राई कीजिए इसको और cake बनाइए, एंजॉय कीजिए। Thank you.